तो नए चैप्टर की हेडिंग का नाम है इंडिया एंड neighbours. तो वैसे पहले एक बेसिक आइडिया आपको दे देता हूँ। ये चैप्टर जो है ये मोर ऑफ रट्टे वाला चैप्टर है, यानी कि इसके अंदर हमको इंडिया के बारे में और इंडिया के जो दो मेन प्राइम neighbours हैं, एक है चाइना और एक है पाकिस्तान, उसके बारे में बताया जाता है। तो इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमें फैक्ट्स इसमें याद रखने पड़ते हैं, तो इसलिए मैंने आर लिखा, यानी कि थोड़ा सा रट्टेफाई वाला चैप्टर है, बट है इंटरेस्टिंग क्योंकि इसमें काफ़ी चीज़ें आपको मतलब नई नई सीखने को भी मिलेंगी, प्लस थोड़ा सा अपने पड़ोसी देशों के बारे में जानने को मिलेगा तो अच्छा लगेगा, और फिर पाकिस्तान की कुछ बातें सुन के आपको मतलब एक अच्छी फीलिंग भी आएगी, तो मज़ा भी आएगा पढ़ने में। तो हर तरह की इसमें चीज़ें हैं। तो पहले हम कुछ बेसिक बातें लिखेंगे, तो वो तो बिना किसी हेडिंग के ही, बस आप एरो डाल के लिखना, फिर मैं आपको समझाता हूँ कि क्या है। तो फर्स्ट एरो डाल के लिखना, in the process of globalization comma the developing countries, the developing countries are facing competition, the developing countries are facing competition not only from, not only from developed nations but also from other developing nations, but also from other developing nations. Second arrow, in this chapter we will compare, in this chapter we will compare the trends in various economic and human development indicators, human development indicators of India with China and Pakistan, with China and Pakistan. तो ये बेसिक कुछ इंट्रो सी बात है, कहानी है, क्या है बता देता हूं आपको।
चैप्टर की शुरुआत क्यों हो रही है, क्या कह रहा है चैप्टर के अंदर, ये कह रहा है बेसिकली कि ग्लोबलाइजेशन के प्रोसेस की वजह से जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, डेवलपिंग कंट्रीज कौन हो गए मेनली, जैसे हम अपना एग्जांपल ले ले तो हम भी डेवलपिंग ही हैं। तो जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको कंपटीशन सिर्फ डेवलप्ड वालों से नहीं है, उनको बल्कि कंपटीशन दूसरे डेवलपिंग वालों से भी है, है ना। यानी कि हमारा कंपटीशन यूएस या जापान उनसे नहीं है, उनसे तो मतलब है ही है, उसके अलावा जो दूसरे डेवलपिंग कंट्रीज हैं जैसे पाकिस्तान हो गया, चाइना हो गया, उनसे भी है। तो कह रहा है इस चैप्टर के अंदर हम कंपेयर करेंगे। देखो इसलिए चैप्टर में ही क्या कह रहा है, वी विल कंपेयर। तो ये चैप्टर ही कंपैरिजन बेस्ड चैप्टर है कि हम इंडिया का, चाइना का और पाकिस्तान का कंपैरिजन करेंगे। तो पूरे चैप्टर में कंपैरिजन चलेगा और किन दो मेन ट्रेंड्स या दो मेन इंडिकेटर्स के बेस्ड पे चलेगा ये मैं हाईलाइट कर रहा हूं। एक होंगे आर्थिक यानी इकोनॉमिक और एक होंगे ह्यूमन डेवलपमेंट। तो बेसिकली चैप्टर को इसीलिए मैंने आपको कहा कि दो पार्ट्स में मैं मान लेता हूं मोटा मोटा कि जब करेंगे तो हम कंपैरिजन ही पूरे चैप्टर में, लेकिन पहला एक इकोनॉमिक कंपैरिजन होगा, आर्थिक कंपैरिजन होगा और दूसरा होगा ह्यूमन इंडिकेटर्स पर। तो ये दो मेन पार्ट्स हम मान सकते हैं। फिर इसके बाद आपको मेन हेडिंग नंबर वन डालना है, मतलब अब हम चैप्टर के अंदर बेसिकली यहां से घुस रहे हैं। तो मेन हेडिंग नंबर वन, वन का नाम है development path, development path of India, Pakistan and China. Development path of India, Pakistan and China. तो ये हेडिंग बना लेते हैं, पहले इसमें लिखते हैं फिर मैं आपको सारी बातें समझाता रहूंगा। तो इसमें फर्स्ट एरो डाल के लिखना, all the three nations, all the three nations started their development path, started their developmental path at the same time. At the same time को आप अंडरलाइन कर लेना या बादल बना लेना। दूसरी बिंदी, India and Pakistan got independence, in, बताओ इंडिया और पाकिस्तान को इंडिपेंडेंस कब मिली थी? 1947। तो 1947 को बादल बना लेना और उसी के जस्ट नीचे चाइना या ब्रैकेट में जिसको पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना भी कहते हैं, या इनफैक्ट चाइना तो शॉर्ट में है, वैसे तो उसको पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना ही कहते हैं, वॉज एस्टैब्लिश्ड इन, तो जो आप चाइना नाम से देश जानते हो चाइना, वो कब एस्टैब्लिश्ड हुआ? इन 1949, दो साल बाद हमारी आज़ादी के। तो इसका मतलब कहने के लिए चाइना हमसे छोटा है उम्र में दो साल, ठीक है। तो चाइना की स्थापना कब हुई? 1949 में। उसके बाद तीसरी बिंदी, all the three countries, all the three countries had started planning their, all the three countries had started planning their development strategies, development strategies in similar ways, in similar ways, full stop. Similar ways को आप अंडरलाइन कर लेना। उसी के नीचे आपको लिखना है फर्स्ट फाइव ईयर प्लान, इसको अंडरलाइन करना, इसके नीचे लिखना India dash Pakistan dash China dash. तो बताओ बच्चों, इंडिया का फर्स्ट फाइव ईयर प्लान कब आया था? 1951। वेरी गुड, तो ये तो हमको याद है। पाकिस्तान का फर्स्ट फाइव ईयर प्लान कब आया था? हमसे पांच साल बाद उन्होंने कॉपी कर लिया, 1956। और चाइना का फर्स्ट फाइव ईयर प्लान कब आया था? 1953। तो ये बातें हमें याद रखनी है क्योंकि कंपैरिजन हो रहा है ना भाई, चैप्टर में कंपैरिजन है। तो ये कंपैरिजन ये है कि भाई फाइव ईयर प्लान किसने कब शुरू करे, तो पहले तो आज़ादी याद रखनी है, आओ पहले इतना एक बार डिस्कस कर लें, फिर और आगे लिखवाता हूँ। तो देखो इतने तीन पॉइंट्स में तो ये है कि तीनों देशों की जो डेवलपमेंटल स्टोरी है वो एक साथ ही शुरू हुई, लगभग लगभग, है ना, दो साल से क्या फ़र्क पड़ता है। तो इंडिया और पाकिस्तान की तो 1947 से शुरू हो गई और चाइना की 1949 से शुरू हो गई। फिर हमने अपने सिमिलर तरीकों से तीनों देशों ने डेवलपमेंट स्ट्रेटजीज भी तैयार करी। तो हमने अपने फाइव ईयर प्लान बनाने शुरू करे, तो हमने कब बनाया अपना पहला? 1951 में। तो फिर पाँच साल बाद पाकिस्तान ने भी बना दिया 1956 में, और चाइना ने बना दिया था 1953 में, है ना। तो ये बातें कंपैरिजन की हो रही हैं। उसके बाद नेक्स्ट एरो और क्या बातें हैं, इसके बाद नेक्स्ट एरो में है जी India and Pakistan, India and Pakistan adopted similar strategies, similar strategies, comma, such as creating large public sector, creating large public sector and raising public expenditure on social development, on social development. इसमें आप इंडिया को, पाकिस्तान को और लार्ज पब्लिक सेक्टर को ब्लॉक या हाईलाइट कर लेना। उसके बाद अगला arrow, till 1980s all the three countries, till 1980s all the three countries had similar growth rates. 1980s तक तीनों बराबर थे। And per capita incomes, and per capita incomes, per capita income क्या होती है सर? मतलब टोटल देश की इनकम मान लो, ले लो टोटल इनकम और उसको टोटल देश की पॉपुलेशन से डिवाइड कर दो, तो इसका मतलब ये आ गया ना कि भाई ऑन एन एवरेज एक आदमी की इनकम है ना, ऑन एन एवरेज एक आदमी की इनकम, उसको पर कैपिटा इनकम कह देते हैं। तो ये मैंने लिख दिया, बाय चांस किसी को ना पता हो।
तो इसमें टिल 1980s को भी आप हाईलाइट कर लो, यानी कि 1980s तक हम तीनों बराबर थे। मतलब जैसे रेस होती है, रेस में तीन बच्चे भाग रहे हैं तो होता है ना शुरू में एक पॉइंट तक तीनों बराबर से होते हैं, फिर एक आगे निकल जाता है। कौन आगे निकल गया? चाइना आगे निकल गया और हम दो पीछे रह गए। तो शुरुआत में 1980s तक तो तीनों बराबर ही थे। उसके बाद अगला arrow, all the three countries, all the three countries have performed differently, full stop. उसी के नीचे इंडिया एंड पाकिस्तान, तो डैश डाल के slow and irregular growth, slow and irregular growth, और उसी के नीचे चाइना डैश डाल के मिरेकुलस प्रोग्रेस, मिरेकुलस प्रोग्रेस। तो देख रहे हो कितने अच्छे अच्छे पॉइंट इसमें छह पॉइंट्स हैं। तो बेसिकली ये जो पहला टॉपिक है ये एक सिर्फ ये बता रहा है कि कैसे शुरू हुई कहानी। तो तीनों देशों के बारे में ये बता रहा है कि तीनों देशों की जर्नी लगभग सेम समय पे शुरू हुई, ठीक है। इसमें परफॉर्म डिफरेंटली को आप हाईलाइट कर लेना। तो तीनों देशों की जर्नी जो है वो सेम समय पर शुरू हुई। देखो है ना, बिल्कुल सिंपल कहानी है, बॉलीवुड मूवी की तरह। तो तीन लोगों की जर्नी सेम टाइम पर शुरू हुई। दो का जन्म हुआ 1947 में, एक का हो गया 1949 में। हमने बनाया फाइव ईयर प्लान, बाकियों ने भी बनाया फाइव ईयर प्लान। हमने बनाया 1951 में, तो चाइना ने दो साल बाद 1953 में और पाकिस्तान ने पाँच साल बाद 1956 में बना दिया, ठीक है। बाकी इंडिया और पाकिस्तान वालों का थोड़ा ज़्यादा फोकस था पब्लिक सेक्टर पे, है ना। तो हमारी पॉलिसी दोनों की ये थी कि पब्लिक सेक्टर को ज़्यादा रोल मिले और पब्लिक सेक्टर वाले जो हैं वो ज़्यादा खर्चे करें, पब्लिक खर्चे करें सोशल डेवलपमेंट पर, सामाजिक भलाई पर। चाइना का जोर इस पर थोड़ा कम था सामाजिक भलाई पर। इसके अलावा 1980s तक हमारा ग्रोथ रेट तीनों का बराबर था और पर कैपिटा इनकम भी लगभग तीनों देशों की बराबर थी। फिर उसके बाद कौन दोनों पीछे रह गए? इंडिया एंड पाकिस्तान। तो इनकी ग्रोथ स्लो और इरेगुलर थी, कभी अच्छी कभी बेकार, कभी अच्छी कभी बेकार, वो भी धीमी धीमी। जबकि कौन आगे निकल गया? चाइना। उसकी ग्रोथ या उसका प्रोग्रेस कैसा था? मिराकुलस, मतलब कि चमत्कारी प्रोग्रेस उसने कर ली। तो ये बेसिकली हो गया डेवलपमेंटल पाथ तीनों का, ठीक है ना। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक एक देश के अंदर घुस जाते हैं। तो यानी कि जो हमारा सेकंड मेन टॉपिक है बेसिकली अब, तो वो सेकंड मेन टॉपिक ये है कि अब हम पूरा का पूरा चाइना के अंदर घुस जाएंगे और काफ़ी देर तक चाइना से रिलेटेड बातें करते रहेंगे। तो सेकंड मेन टॉपिक को काफ़ी बड़ा ही बना देता हूँ, यानी कि चाइना। तो इसके अंदर हम ए बी सी डी छोटे छोटे टॉपिक्स कवर करेंगे, लेकिन वो सब कुछ चाइना से ही रिलेटेड होंगे। तो अब हम चाइना की इकोनॉमी के अंदर घुसने जा रहे हैं, तो सीट बेल्ट पहन लेते हैं चाइना के बारे में। तो सबसे पहले लिखते हैं ए पॉइंट, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, मतलब कुछ बेसिक पुरानी बातें, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। तो इसमें बस आपको लिखना है China is, China has one of the world's oldest people and continuous civilization, continuous civilization, full stop. B point, geography. Geography में अंडरलाइन करके लिखते हैं एक line, China is situated in Eastern Asia. China is situated in Eastern Asia. Bracket में लिख लो, third largest country in the world, third largest country in the world. Third को आप हाईलाइट कर सकते हो। बताओ पहले दो कौन है? रशिया फर्स्ट और कनाडा सेकंड। तो China is situated in Eastern Asia. Eastern Asia का मतलब हो गया पूर्वी एशिया। एशिया तो आपको पता ही है ना किस कॉन्टिनेंट्स होते हैं, तो पूर्वी कॉन्टिनेंट एशिया के अंदर चाइना स्थित है और थर्ड लार्जेस्ट कंट्री है दुनिया का। तो ये हो गई ज्योग्राफी। बाकी एक और इसमें पॉइंट लिख लो नीचे, China has, China has an area of 9.6 million square kilometers. तो ये है चाइना का टोटल एरिया। तो ये हो गई उसकी ज्योग्राफी। उसके बाद नंबर सी, ये भी सब बच्चे जानते हैं वैसे तो, पॉपुलेशन and language, population and language. तो पॉपुलेशन में तो ये बताओ कि भाई दुनिया का लार्जेस्ट पॉपुलेटेड कंट्री कौन? चाइना। तो पॉपुलेशन तो इसकी क्या है? 137, 130, 1371 मिलियन, सॉरी 1371 मिलियन, और उसके नीचे लिख रहा हूं रैंक 1। तो दुनिया का सबसे पॉपुलेटेड कंट्री कौन? चाइना है ना, तो ये तो सबको पता ही है। तो China is the most populous country in the world. तो पॉपुलेशन में तो इसकी रैंक 1 है और लगभग इसकी पॉपुलेशन जो है वो 137 करोड़ है बेसिकली, मतलब 137 करोड़ से के आसपास है, तो मिलियंस में 1371 मिलियन के आसपास हो गई। और ये भी बेसिकली हमारे 6-7 साल पुराने डेटा के हिसाब से, जब लास्ट हमारा डेटा अवेलेबल था उसके हिसाब से, तो अब तो ऑब्वियसली वो थोड़ी थोड़ी सी बढ़ गई होगी। उसके बाद लैंग्वेज की भी बात करते हैं, तो भाई इनकी जो लैंग्वेज है वो किस फैमिली की है? इनकी लैंग्वेज है Sino, S I N O, Tibetan, Sino Tibetan, Tibetan T I B E T A N language family. ठीक है, तो ये बेसिकली आपको याद ही करना है। तो इनकी लैंग्वेज जो है वो किस लैंग्वेज फैमिली से बिलोंग करती है? सीनो तिब्बतन। तो ये हो गया जी पॉपुलेशन एंड लैंग्वेज। इसके बाद डी Economy. अब इसके अंदर बहुत सी बातें चलती रहेंगी, तो ये मेन पॉइंट है बेसिकली। तो अब तक तो भाई लैंग्वेज हो गई, पॉपुलेशन हो गई, ज्योग्राफी, हिस्ट्री हो गई। I hope ये तो सब बच्चों को क्लियर हो गए होंगे, तो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में तो यही लिखा है कि चाइना की सिविलाइजेशन जो है वो दुनिया की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन है। चाइना की ज्योग्राफी में बस क्या याद रखना है कि ये तीसरा सबसे बड़ा कंट्री है और एशिया में कहाँ पर है? पूर्वी हिस्से में, यानी ईस्टर्न एशिया के अंदर है। और पॉपुलेशन में तो आपको पता ही है कि इसकी दुनिया के अंदर सबसे बड़ी पॉपुलेशन है, यानी कि रैंक 1 है, और language Sino Tibetan language family से इनकी बिलोंग करती है। अब हम इनके मेन Economy के बारे में जो सीखेंगे वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप डी पॉइंट को इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हो एक तरह से। तो इसके अंदर हम खूब सारे छोटे छोटे टॉपिक्स बेसिकली कवर करेंगे, तो वो लिखते रहते हैं। तो सबसे पहले लिखते हैं हम Economy में point number 1, great leap forward, यानी कि GLF campaign.
ग्रेट लीप फॉरवर्ड यानी कि जीएलएफ कैंपेन। तो इसके बारे में सुना है किसी बच्चे ने जीएलएफ कैंपेन के बारे में? इसके बारे में स्कूल में नहीं सुना? किसी भी बच्चे ने नहीं सुना? चलो तो मैं पहले बता देता हूं, फिर मैं लिखूंगा तो आपको समझ आ जाएगा। तो देखो वैसे बेसिक मीनिंग बताता हूं, आगे से लास्ट वर्ड से शुरू करते हैं। फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है? फॉरवर्ड का मतलब होता है आगे। अगर मान लो कोई आदमी आगे बढ़ रहा है, आगे चल रहा है, तो इसका मतलब फॉरवर्ड बोलेंगे, फॉरवर्ड चल रहा है, फॉरवर्ड जा रहा है। लीप का मतलब क्या होता है? लीप, लीप का मतलब एक तरह से होती है छलांग, या मतलब कि लंबे लंबे कदम लेके कोई आगे चलता है तो मतलब बड़े, उसको लीप बोल सकते हैं एक तरह से। और ग्रेट का मतलब, मतलब ग्रेट का मतलब तो ग्रेट, ग्रेट का मतलब क्या होता है? महान एक तरह से। तो मतलब आगे बढ़ रहा है कोई और महान छलांग लगा के आगे बढ़ रहा है कोई, मतलब ये मतलब हो गया ना एक तरह से। तो ग्रेट लीप फॉरवर्ड कैंपेन जो है चाइना के अंदर, उसकी कहानी मैं आपको जब लिखवाऊंगा तो उसका मैं थोड़ा सा आपको चाइना की हिस्ट्री के बारे में बता देता हूँ। तो चाइना के अंदर एक बहुत ही बड़ा कह सकते हैं क्रांतिकारी पैदा हुआ था, क्या नाम था? माओ जेदोंग। जेदोंग। तो आप शॉर्ट में बस क्या याद रख लेना, माओ, है ना। तो माओइज्म पढ़ाया जाता है, या मतलब ये अपने आप में एक सब्जेक्ट बन गया, तो बहुत बड़ा क्रांतिकारी था, उसका नाम क्या था? माओ। तो इसने सबसे पहले 1958 के आसपास से ये क्रांति लानी शुरू करी। तो ग्रेट लीप फॉरवर्ड में क्या होगा, इसमें उसने ये प्रमोट करना शुरू करा और चाइना के अंदर फिर ये पूरा प्रचलन सा बन गया कि भाई हमको इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस करना है। तो इसमें एक ही कीवर्ड है, पूरे लिखेंगे पांच बातें लेकिन होगी उसमें कीवर्ड एक, क्या? इंडस्ट्रियलाइजेशन। तो उसने ये बोला कि चाहे आपको अपने घर के पीछे जो छोटा सा आंगन है उसमें भी एक मशीन लगानी पड़े तो लगाओ, उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हर व्यक्ति को कुछ ना कुछ इंडस्ट्रियलाइजेशन करना है। यानी कि पूरा फोकस क्या कर दिया उसने चाइना का कि आपको प्रोडक्शन करनी है उस पर। तो सारा फोकस शिफ्ट हो गया किस पर? रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन पर। तो ऑब्वियसली जब पूरी Economy इंडस्ट्रियलाइजेशन पर फोकस हो जाएगी, इतना प्रोडक्शन एकदम से बढ़ जाएगा, तो Economy की छलांग कैसी होगी? बहुत आगे बड़ी महान छलांग हो जाएगी। तो इसलिए इस कैंपेन का नाम पड़ गया ग्रेट लीप फॉरवर्ड कैंपेन। हाँ, फिर उसके बाद लेकिन एक बहुत बड़ा सूखा आ गया अचानक से, नेचुरल कैलामिटी आ गई, जिस वजह से फिर ये कैंपेन फ्लॉप हो गया, मतलब फ्लॉप मतलब खत्म हो गया, और कई वर्षों तक चाइना में काफी डेथ्स हुई और फिलहाल ये कैंपेन का असर खत्म हो गया। उसके बाद नंबर टू पॉइंट आएगा जो अगला, अगला कैंपेन माओ ने शुरू करा। तो पहला पॉइंट जो है वो ये रहेगा, ठीक है। तो ये लिख लेते हैं कहानी। तो जीएलएफ कैंपेन में आप लिखना पहली बिंदी डाल के, GLF campaign, GLF campaign was initiated in 1958 by Mao Zedong. तो दो कीवर्ड्स आपको दिख ही गए, एक 1958 दिख गया और एक माओ दिख गया। तो 1958 में माओ ज़ेडोंग ने ये शुरू करा था to modernise, to modernise China's economy, China की इकोनॉमी को मॉडर्नाइज करने के लिए। दूसरी बिंदी, under this programme, under this programme comma people were encouraged, under this program people were encouraged to set up industries in their backyard. People were encouraged to set up industries in their backyards. Full stop. तीसरी बिंदी, in rural areas, comma, communes were started. Communes बताओ बच्चों क्या होते हैं कॉम्यून्स? हाँ, कम्युनिटी वर्ड से डिराइव हुआ ना कॉम्यून्स। तो कॉम्यून्स को पहले हाईलाइट कर लेते हैं। तो कॉम्यून्स का मतलब है कि भाई मान लो कोई, कोई आदमी कह रहा है कि मैं कैसे करूँ माओ, मेरे पास तो जमीन बहुत छोटी सी है, मैं कैसे कर लूँ प्रोडक्शन। तो ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनके पास छोटी-छोटी जमीन होंगी। तो माओ ने कहा आप सब कलेक्टिव हो जाओ, आप सब अपनी क्या बना लो, एक कम्युनिटी बना लो, कॉम्यून बना लो, तो आप सब मिलजुल के फिर कर लो कल्टीवेशन। तो इसको बोल दिया कॉम्यून्स। तो रूरल एरिया के अंदर कॉम्यून्स बन गए। तो कॉम्यून का मतलब लिख लेते हैं या उसी के आगे लिख लेते हैं फुल स्टॉप डाल के। Under the commune system, under the commune system comma people collectively, people collectively cultivated lands. तो इसका सिंपल मतलब बन गया कॉम्यून्स। तो पीपल ने, लोगों ने मिलजुल कर लैंड कल्टीवेट करी। और चौथी बिंदी खात्मा भी लिख लेते हैं, GLF campaigns, GLF campaigns met with Severe drought, D R O U G H T, और ब्रैकेट में आप लिख सकते हो 1959 से 61, caused havoc in China, killing almost, बताओ कितने लोग मर गए, 30 मिलियन पीपल। तो ये जो बेसिकली अंत हुआ जीएलएफ कैंपेन्स का, या एक तरह से ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए, ये हुए जब एक बहुत बड़ा सूखा पड़ गया चाइना के अंदर 1959, 1960, 61 के दौरान। तो उस दौरान चाइना में काफ़ी लोगों की भी मृत्यु हो गई। तो फिर वो, ये जीएलएफ कैंपेन्स जो हैं ये काफ़ी प्रभावित हुए। देख लो, तो ये था चाइना का point number one, basically GLF campaign, ठीक है ना। तो इसमें जो कीवर्ड है बेसिकली वो है मॉडर्नाइज करना और इंडस्ट्री को प्रमोट करना। तो उनको मैं अलग से बादल बना रहा हूँ ताकि वो हाईलाइटेड रहें। तो पॉइंट नंबर वन में जो आ रहा है मॉडर्नाइज, और पॉइंट नंबर टू में जो आ रहा है इंडस्ट्रीज। तो इस पॉइंट का कीवर्ड ये है कि जीएलएफ कैंपेन में फोकस किस चीज पर था माओ का, इंडस्ट्रियलाइजेशन पे, कि भाई हमको इंडस्ट्रियां लगानी है, प्रोडक्शन बढ़ाना है, चाहे जैसे मर्जी करो, चाहे घर के पीछे लगाओ, चाहे कुछ भी करो। <clears throat> और रूरल एरिया में जिनके पास जमीन कम है, छोटी है, वो लोग कलेक्टिवली फिर मिलके करो। बाकी जब बहुत बड़ा सूखा आ गया तब फिर इस कैंपेन को झटका लगा। इसके बाद है जी number two, point number two. Point number two का नाम है great proletarian cultural revolution. Great proletarian cultural revolution. तो अब देखो इसके नाम में भी ग्रेट आ रहा है, तो इसका मतलब ये भी महान। प्रोलेटेरियन का मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं किसी को भी मतलब पता ही नहीं होगा। तो प्रोलेटेरिएट ये इस वर्ड से निकला है, प्रोलेटेरिएट। प्लोरेट, प्लोरेटेरिएट कौन होता है या क्या किसे कहते हैं नहीं पता होगा ना डिक्शनरी मीनिंग इसका। तो, तो ये बेसिकली क्या होता है कि मान लो जो युवा शक्ति है, मतलब वर्किंग पीपल, वर्किंग पीपल या ऑब्लिक करके कॉलेज स्टूडेंट्स है ना, कलेक्टिवली, मतलब कि इनके समूह को, इनके संगठन को, मतलब हम किसी कॉलेज में गए और सारे बच्चों को एक साथ खड़ा कर दिया तो उसको हम प्रोलेटेरिएट कह सकते हैं। या आप किसी ऑफिस में गए, वहां पे बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, उन सबको इकट्ठा कर लिया तो उनको हम प्रोलेटेरिएट कहते हैं। तो ये प्रोलेटेरिएट का तो डिक्शनरी मीनिंग लिखवा दिया मैंने ताकि आपको कहानी पता रहे। तो वर्किंग लोग या कॉलेज स्टूडेंट, मतलब इसको आप सिंपल भाषा में अपनी समझने के लिए युवा शक्ति समझ सकते हो। युवा, देश का जो युवा है, है ना, तो कॉलेज में होगा या काम कर रहा होगा, तो उनको हम समूह के तौर पे कलेक्टिवली को प्रोलेटेरिएट वर्ड कह देते हैं, ठीक है। तो अब ये जो रिवॉल्यूशन है, तो रिवॉल्यूशन का मतलब क्या होता है हिंदी में? क्रांति, है ना। रिवॉल्यूशन का मतलब क्या होता है हिंदी में? क्रांति। कल्चरल मतलब तो आपको पता ही है कि मतलब एक क्रांति ऐसी कि जिसने कल्चर ही बदल दिया, कल्चरल क्रांति, है ना, कल्चर ही बदल दिया। और प्रोलेटेरिएटन आ गया बीच में, तो मतलब कि किन लोगों ने क्रांति करी होगी? इन लोगों ने क्रांति करी होगी। और ग्रेट मतलब महान। तो पहले स्टोरी सुना देता हूं ताकि आपको अच्छा लगे। तो कहानी का नायक कौन है? माओ। तो माओ ने कहा कि चलो बाढ़ ये सूखा वूखा निपट गया अब, ठीक है, अब कुछ दोबारा से चेंज करना पड़ेगा। तो पहले में तो कीवर्ड क्या था? इंडस्ट्रियलाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन। तो अब माओ ने दूसरी क्रांति लाने का सोचा, कल्चरल रिवॉल्यूशन भी कहते हैं इसको चाइना की हिस्ट्री के अंदर। तो उसने कहा कि भाई ये जितने भी देश को अगर बदलना है तो जितने भी युवा नौजवान हैं वही देश की अल्टीमेट शक्ति है। भाई बच्चों से हमें क्या और बूढ़ों से हमें क्या, अल्टीमेटली देश में क्रांति लानी है तो युवाओं को पकड़ लो, क्रांति आ जाएगी। तो माओ ने इस रिवॉल्यूशन में क्या कहा, मतलब कहा तो खैर क्या, लेकिन क्या हुआ इसमें, सब स्कूल बंद, कॉलेज वाले सब बंद। अब कल से स्कूल नहीं जाना, कल से आपको कॉलेज नहीं जाना, आप मेरे साथ आ जाओ। अब माओ बोलने में तो एक्सपर्ट था ही, मोटिवेशनल स्पीकर था माओ। तो हालांकि इसकी यूट्यूब पर आजकल आपको वीडियोस नहीं मिलेंगी, लेकिन ये उस जमाने का मोटिवेशनल स्पीकर था। तो ये इतनी मोटिवेशनल मोटिवेशनल बातें करता था माओ कि युवा इससे प्रभावित हो ही जाते थे, है ना। जैसे आप भी आजकल किसी को सुनोगे तो आप प्रभावित हो ही जाओगे, कहीं ना कहीं अच्छा लगेगा। तो धीरे धीरे इसको युवा सुनते थे। तो इसने क्या करा, इसने कहा कि मेरी बातें, और कहा भी नहीं, मतलब लोगों का क्रेज देखो, लोगों ने माओ के कोटेशंस को डायरी में लिखना शुरू कर दिया जो ये बातें कहता था। हालांकि इसका पूरा फोकस ये था कि जो ऑपोजिशन थी उस समय उनको ये क्रिटिसाइज करते थे। तो मान लो मैं आप सब बच्चों को अपनी तरफ बुला लूं और कहूं कल से स्कूल नहीं जाना, कल से कॉलेज नहीं जाना, कल से किसी को काम पे नहीं जाना, हम सब बैठेंगे यहाँ पे और जो ये हमारी पार्टी है, जो ये रूलिंग लोग हैं, इनके खिलाफ हम विद्रोह करेंगे, ये सब गलत कर रहे हैं हमारे साथ, स्कूल स्कूल सब बंद। तो मैंने ऐसा करना शुरू कर दिया। तो मैंने ऐसी ऐसी मोटिवेशनल बातें बोलना शुरू कर दी कि इन्होंने डायरी में लिखना शुरू कर दी कि माओ ने क्या कहा, कहीं हम भूल ना जाएं, इंपॉर्टेंट बातें हैं, तो इन्होंने डायरी में नोट करना शुरू कर दिया।
तो इनकी डायरी का भी एक कलर फिक्स होता था। इनकी डायरी कौन से कलर की होती थी? लाल कलर की। तो मान लो मुझे दूर से एक आदमी दिख रहा है, वो लाल कलर की डायरी लेके चलता हुआ आ रहा है, तो मैं ये समझ जाऊंगा कि ये मेरी आर्मी का व्यक्ति है। तो इनकी पहचान बन गई, इनकी पहचान बन गई कि भीड़ में अगर कोई आदमी लाल डायरी लेके भी जा रहा है तो इसका मतलब ये माओ से प्रभावित है, माओ का बंदा है। <laughs> और फिर देखो तो जब इतने सारे लोग, इतने सारे लोग डायरी ले लेके चल रहे हैं, तो इनकी आर्मी का ही नाम पड़ गया रेड गार्ड्स। तो मतलब फिर तो इन्होंने, माओ ने मतलब इस प्रकार से एक कल्चरल रिवॉल्यूशन लेकर आ गया। तो ये बेसिकली था कल्चरल रिवॉल्यूशन या प्रोलेटेरिएटन, प्लोरेट, प्लो, प्रोलेटेरियन कल्चरल रिवॉल्यूशन, यानी कि जो इसमें यूथ थे, वर्किंग वाले या कॉलेज वाले, उन सबको माओ ने अपने साथ जोड़ लिया था। सबके हाथों में लाल लाल डायरी मिल गई थी और फिर रेड गार्ड ये कहलाते थे। और इनका मेन काम था ओपोजिशन की बुराइयां करना और छुटमुट ट्रेनिंग लेते रहना। ठीक है, तो ये कहानी लिख लेते हैं। इसमें आप चाहो तो ये दो चार आदमी बना सकते हो, दो चार आदमियों के हाथों में लाल रंग की एक डायरी बना लो और इनका नाम रेड गार्ड्स लिख सकते हो। ये स्टोरी जो है आपको थोड़ा सा मतलब हो सकता है बाद में कहानी रिमाइंड करने में मदद करे। बाकी मुद्दे की चीजें लिख लेते हैं अब इसके नीचे हम, तो इसमें लिख लेते हैं फर्स्ट एरो डाल के, in 1965 Mao introduced the great proletarian cultural revolution, bracket में आप लिख सकते हो 1966 से लेकर 1976, है ना, 10 साल के आसपास इसकी अवधि रही, comma, under which, under which students and professionals, बस यही कीवर्ड है, इन्हीं को हाईलाइट कर लेते हैं ना, तो इसी से आपको याद रहेगा कि वो नाम प्रोलेटेरियन क्यों पड़ा, क्योंकि इनके समूह को प्रोलेटेरिएट कहते हैं। तो under which students and professionals were sent to work and learn from the countryside.
Under which the students and professionals were sent to work and learn from countryside. तो बेसिकली इसमें यही एक मेन चीज थी, मेन पॉइंट था। बाकी ये रेड गार्ड्स वाली कहानी, रेड डायरी वाली जो कहानी है ना, ये किताबों में दे नहीं रखी होती, तो ये आपको कहीं पे ऐसे मिलेगी भी नहीं शायद, लेकिन ये मैंने इसलिए बता दी थोड़ा सा, इससे आपको पता तो रहे कि हो क्या रहा है। तो किताब, किताब के हिसाब से या मतलब नॉर्मल एग्जाम के हिसाब से ये एक लाइन सफिशिएंट है, इसमें कीवर्ड भी हमारा आ गया। लेकिन एक्चुअल थोड़ी सी प्रेजेंटेशन के लिए मैंने आपको बादल वादल बनवा दिया था कि हुआ माओ ने इसमें क्या करा। माओ ने सिंपल ये करा कि स्कूल कॉलेज या वर्किंग प्रोफेशनल्स को पकड़ के उनको कहा कि कंट्री साइड जाओ और वहां पे सीखो या वहां से काम करो। अब कंट्री साइड का मतलब क्या होता है? आउटर एरिया, हट के। भाई जैसे मान लो आप दिल्ली एनसीआर में रहते हो, अब आप निकल जाओ ऋषिकेश की तरफ कहीं दूर, तो बीच में आ जाएगा ना एक रास्ता ऐसा जो बिल्कुल ही हट के, जहां कुछ नहीं दिख रहा आपको आजू बाजू में, तो उसको मैं कह सकता हूं कंट्री साइड। तो कंट्री साइड वर्ड का मतलब होता है एक तरह से हटके एरिया, लिखना ही लिख सकते हो आप। तो मतलब उसने कहां भेज दिया, देखो माओ ने, इस लाइन को आप पढ़ोगे, हटके एरिया, बाहरी एरिया, आउटर एरिया। तो देखो माओ ने क्या कर दिया कि जितने भी स्टूडेंट्स थे और जितने भी प्रोफेशनल्स थे were sent to work and learn from countryside. उन्हें कंट्री साइड अलग से बाहर भेज दिया और वहां पर उनको जो भी शिक्षा देनी थी उसने दी, या जो भी काम सिखाना था काम सिखा दिया, लेकिन उन सबको शहर से, मेन एरिया से दूर भेज दिया और सबके हाथों में लाल लाल रंग की डायरी आ गई और ये लोग कहलाने लगे रेड गार्ड्स। तो ये बेसिकली एक कल्चरल रिवॉल्यूशन था। इनका एम था मेनली ओपोजिशन को या मेन रूलिंग पार्टी को क्रिटिसाइज करना, है ना। अब ये बातें क्या है, किताब में दे नहीं रखी, तो ये आपसे एक्सपेक्ट नहीं करेगा एग्जामिनर कि आपको बतानी पड़े, ठीक है ना। तो ये सिर्फ कहानी मैंने बताने के लिए बता दी। तो इसमें लेकिन कीवर्ड जो है वो आपके लिए बस यही है, या यही लाइन बस कीवर्ड है कि इसमें मुद्दा था जो यूथ है, स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स, उनको कहां भेज दिया, कंट्री साइड भेज दिया। इसके बाद जी फिर बस बेचारे माओ की डेथ हो गई, तो रिवॉल्यूशन तो खत्म हो गए। उसके बाद है नंबर थ्री, तो माओ तो मर गया बस, फिर माओ के मरने के बाद सरकार आ गई। तो रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस्ड इन चाइना, तो बस नाइनटीन सेवेंटीज के दौरान, है ना, ऊपर वाला आपने देखा ही, वो कब तक चला, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स तक चला है ना कल्चरल रिवॉल्यूशन। तो बस फिर माओ मर गया, तो फिर वहां की रूलिंग पार्टी या वहां की सरकार ने सोचा चलो बला टली, अब हम नाइनटीन सेवेंटी एट से अपने नए रिफॉर्म्स लेकर आ जाते हैं। तो अब इसमें लिख लेते हैं हम फर्स्ट एरो डाल के, China introduced reforms in 1978। तो चाइना में रिफॉर्म्स जो हैं वो 1978 में आ गए। मतलब ये देखो कि शुरुआत हम सबकी एक साथ हुई थी इंडिया पाकिस्तान चाइना की, हमें लगे रिफॉर्म्स लाने में 1991 तक का समय है ना। हमारे यहाँ रिफॉर्म्स कब आए थे? एलपीजी 1991 में, पाकिस्तान में भी तभी आए, लेकिन चाइना में रिफॉर्म्स कब आ गए थे? 1978 में। तो वो जल्दी ले आए रिफॉर्म्स। तो इधर 1976 के आसपास शायद माओ की मृत्यु हुई मेरे ख्याल से, रिवॉल्यूशन खत्म, और बस फिर सरकार ने कहा कि चलो अब ले आते हैं क्या, रिफॉर्म्स। तो 1978 में रिफॉर्म्स आ गए। तो ये रिफॉर्म्स जो थे ये दो फेजेस में आए थे बेसिकली, यानी कि पहला चरण और दूसरा चरण। तो लिख लेते हैं सेकेंड एरो डाल के। In first phase, in first phase comma reforms were initiated, reforms were initiated in agriculture comma foreign trade and investment sectors. तो इसमें तीनों याद रखने हैं आपको, तीनों ही कीवर्ड्स हैं। तो पहले चरण में जो रिफॉर्म्स आए वो एक तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड सब सेक्टर में आए, दूसरा फॉरेन ट्रेड रिलेटेड सेक्टर में आए, और तीसरा इन्वेस्टमेंट रिलेटेड सेक्टर के अंदर आए। तो तीन सेक्टरों में फर्स्ट फेज में रिफॉर्म्स आए, और दूसरे फेज में यानी कि in the later phase, in the later phase comma reforms were initiated, reforms were initiated in the industrial sector. बस, तो बाद में सिर्फ बचे हुए एक इंडस्ट्रियल सेक्टर में रिफॉर्म्स आए। तो बेसिकली चाइना के 1978 के रिफॉर्म्स के बारे में यही तीन मेन पॉइंट्स हैं कि वो आए कब, वो आए 1978 में, पहले तीन सेक्टर्स में आए, वो याद रखने, एग्रीकल्चर, फॉरेन ट्रेड और इन्वेस्टमेंट, और फिर लेटर हाफ में या लेटर स्टेज में बच्चे इंडस्ट्रियल सेक्टर में वो आए। तो ये हो गए रिफॉर्म्स इन चाइना। उसके बाद चौथा पॉइंट, ये सब पॉइंट्स बच्चों हम समझ रहे हो ना कहां पर हैं हम अभी, चाइना नहीं, चाइना में तो है, चाइना के Economy वाले पॉइंट के अंदर है। चाइना के तो अंदर तो हम हैं ही हैं <laughs> लेकिन चाइना के अंदर हमने हिस्ट्री देख ली, चाइना की थोड़ी सी ज्योग्राफी देख ली, चाइना की थोड़ी सी पॉपुलेशन देख ली, लेकिन मेन चीज हमें जो समझनी है वो है कि चाइना की Economy कैसे चली पिछले आजादी से लेकर। तो एक बार दोबारा देख लो, तो सबसे पहले शुरुआत कहां से हुई Economy की? जीएलएफ से, माओ, उसका कीवर्ड हो गया इंडस्ट्रियलाइजेशन। फिर जब सूखा वूखा पड़ गया, वो खत्म हो गया, तो माओ ने कहा कि चलो अब दूसरी क्रांति मचाते हैं, तो वो आ गया ग्रेट प्रोलेटेरियन कल्चरल रिवॉल्यूशन। तो जिसका मतलब था कि युवाओं को और वर्कर्स, जो वर्कफोर्स है उनको पकड़ के कंट्री साइड में भेज दो, लाल किताबें इनके हाथ में दे दी और मोटिवेशनल कोट बोल बोल के इनको बोलो कि पार्टी को क्रिटिसाइज करना है, रूलिंग पार्टी को क्रिटिसाइज करना है, इनका काम हो गया। फिर माओ साहब मर गए 1976 के आसपास। तो फिर सरकार ने कहा कि अब हम क्या करेंगे, 1978 में रिफॉर्म्स ले आते हैं। तो पहले जो इनिशियल दौर में रिफॉर्म्स आए वो एग्रीकल्चर, फॉरेन ट्रेड और इन्वेस्टमेंट सेक्टर में आ गए, और लेटर फेज के अंदर इंडस्ट्रियल सेक्टर में आ गए। तो अभी हम Economy के अंदर ही और पॉइंट्स देख रहे हैं कि और चाइना की Economy में क्या हुआ। तो नंबर फोर बहुत ही बढ़िया चीज जो हुई, और इस पर एग्जाम में एक दो नंबरी क्वेश्चन पूछ लेता है तो मैं लिख देता हूं टू नंबर, वो हुआ dual pricing in the reform process. तो ये जो रिफॉर्म्स आए चाइना के अंदर, इसमें एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही यूनिक कह सकते हैं कॉन्सेप्ट वहां पर देखने को मिला, जिसका नाम था डुअल प्राइसिंग। तो इसलिए इस पर थोड़ा सा मैं दो नंबर मार्क कर रहा हूं कि ये पूछ लेता है। तो इसमें हुआ ये, लिखते हैं the reform process involved dual pricing, that is fixing of prices in two ways. तो टू वेज को हाईलाइट कर लेते हैं। इसका मतलब ये कि भाई डुअल प्राइसिंग इसका नाम इसलिए पड़ रहा है क्योंकि यहां पर प्राइस को दो तरीकों से फिक्स किया जा रहा है। तो सर दो तरीके क्या हैं? ए पहले लिखते हैं, A farmers and industrial units, farmers and industrial units were required to buy and sell fixed quantities of inputs and outputs On the basis of prices fixed by the government, on the basis of prices fixed by the government. तो पहले ये समझा देता हूं, फिर भी लिखवाऊंगा। तो देखो डुअल प्राइसिंग का मतलब है कि इसके अंदर बहुत ही बढ़िया चीज है, इसके अंदर दो तरीकों से प्राइजेस फिक्स होने लगे। तो पहला तरीका क्या? पहला तरीका ये कि फार्मर्स को और इंडस्ट्रियल यूनिट्स को, मतलब इंडस्ट्रीज को, तो इन दोनों को आप हाईलाइट भी कर लो। तो इन दोनों को यह बोल दिया गया कि भाई आप जो भी खरीदोगे या बेचोगे कुछ फिक्स्ड क्वांटिटीज, ध्यान रखना कुछ फिक्स्ड क्वांटिटीज, ऐसा नहीं है कि सब कुछ। भाई सरकार ने एक लिमिट बना दी कि भाई फार्मर साहब और इंडस्ट्री साहब आपको अगर कुछ भी बेचना खरीदना है ये लिमिट है, मान लो दो किलो आलू, पांच किलो कुछ भी ऐसी बोल रहा हूं टमाटर, तो जो भी इनपुट या जो भी आउटपुट आपको खरीदना या बेचना है फिक्स्ड क्वांटिटीज में, वो तो उन दामों पर खरीदना या बेचना पड़ेगा जो हम तय करेंगे। तो यही लिखा है on the basis of prices fixed by the government. तो इसका मतलब ये कि फिक्स्ड क्वांटिटीज थोड़ी सी खरीदी और बेची जाती थी फार्मर्स और इंडस्ट्रीज द्वारा किन दामों पर, जो सरकार फिक्स करेगी। उसके बाद बी, और जो बच गया वो कौन फिक्स करेगा बताओ? For other transactions, for other transactions comma the inputs and outputs, the inputs and outputs were purchased and sold at, बताओ क्या, ये तो सरकार फिक्स नहीं कर रही, सप्लाई डिमांड बेसिकली, तो जिसको बोल देते हैं एट मार्केट प्राइसेस, है ना। तो मतलब वो बाजार के दामों के हिसाब से अपने आप निकलेंगे, तो यानी वहां पर सरकार का कोई रोल नहीं है। तो बची हुई ट्रांजैक्शंस जो हैं वो अपने आप बाजार के दामों पर निकलेंगे, यानी कि डिमांड और सप्लाई के फोर्सेस, है ना। मैं छोटा सा डायग्राम बना रहा हूं सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए कि मार्केट प्राइसेस का मतलब होता है जो आपने इलेवेंथ में पढ़ा था कि जब डिमांड और सप्लाई इंटरसेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली बाजार का दाम निकल जाता है। तो यहां पे सरकार का कोई रोल नहीं है, जिसको जितने में बेचना है, ग्राहक को जितने में खरीदना है, वो अपने आप डिमांड सप्लाई से बेच खरीद कर लेंगे। तो देखो इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं डुअल प्राइसिंग। तो समझ आ गया डुअल प्राइसिंग। तो ये चाइना के अंदर रिफॉर्म पीरियड के अंदर एक बहुत ही बेहतरीन यूनिक कॉन्सेप्ट आया था डुअल प्राइसिंग का। और उसके बाद है फिफ्थ लास्ट पॉइंट। तो उसके बाद चाइना खत्म पूरा, मतलब हमारा कोर्स के हिसाब से चाइना की बातें खत्म और चाइना का इकोनॉमी वाला पॉइंट भी लास्ट खत्म। तो ये लिख लेते हैं, बस लास्ट पॉइंट है इसमें, in order to attract Foreign investors, in order to attract foreign investors, comma, special, special economic zones, special economic zones, bracket में इसको शॉर्ट में बोलते हैं एस ई जेड, और छोटा सा एस भी लगा देते हैं, S E Z bracket close were setup. तो फॉरेन इन्वेस्टर्स को लुभावित करने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए चाइना ने एस ई जेड्स को भी सेट करा। अब ये समझा देता हूँ, छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है। एस ई जेड का मतलब होता है कि भाई मान लो हमारा बहुत बड़ा देश है, हाँ, तो जैसे मान लो ये बहुत बड़ा देश है चाइना, तो इसमें चाइना कुछ जोन बना देगा। मान लो कि भाई ये एरिया एक बना दिया, एक ये एरिया बना दिया, और इनको नाम दे दिया लाल वालों को S E Z, special economic zone. तो वो यहाँ पे कहता है कि अगर कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी कंपनी इन लाल वाले एरिया में अपनी इंडस्ट्री लगाएगी, आप यहाँ अगर फैक्ट्री लगाओगे तो चाइना कहता है कि भाई हम इस पर फिर अगले दस साल तक आपसे टैक्स नहीं लेंगे, यहाँ पर हम आपको सब्सिडी भी देंगे, यहाँ पर आपके प्रोडक्शन पर कोई रोक टोक नहीं होगी, मतलब सौ तरह के फायदे देंगे। तो इससे जो फॉरेन इन्वेस्टर होता है, जो सोच रहा है कि मैं अब कहाँ पैसा निवेश करूँ, कहाँ पैसा निवेश करूँ, है ना, तो फॉरेन इन्वेस्टर को लगता है कि यार चलो चाइना में ही एक काम करते हैं, इस लाल वाले एरिया के अंदर अपनी इंडस्ट्री खोल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें टैक्स नहीं देना पड़ेगा, दस साल तक मजे ही मजे रहेंगे। तो चाइना ने स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स भी बना दिए, तो इससे फॉरेन इन्वेस्टर्स क्या हुए, अट्रैक्ट हुए कि चलो यार अपना पैसा हम वहाँ पर निवेश करते हैं, कहीं और करेंगे तो टैक्स वैक्स देना पड़ेगा, सब्सिडी भी नहीं मिलेगी, फायदा नहीं होगा। तो फॉरेन इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के लिए चाइना ने स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बना दिए। तो अब देखो मैं लिंक करवाता हूं आपको। पांचवा पॉइंट क्लियर हो गया एसईजेड का, चौथा पॉइंट क्लियर हो गया डुअल प्राइसिंग का। तो ये जो पांचवा पॉइंट है फॉरेन इन्वेस्टर्स को लुभावित करने का, ये एक तरह से रिफॉर्म्स के फर्स्ट फेज का फॉरेन ट्रेड या इन्वेस्टमेंट वाले पॉइंट को कवर कर रहा है, अगर आप ध्यान से सोचो, है ना। तो जो इनिशियल फेज में इन्वेस्टमेंट सेक्टर में जो रिफॉर्म आया वो यही तो आया ना कि चाइना ने एसईजेड बना दिए, तो इससे फॉरेन इन्वेस्टर्स जो हैं वो ज्यादा ज्यादा यहां पर इन्वेस्ट करने लगे, चाइना का ट्रेड बढ़ गया। और ये जो डुअल प्राइसिंग वाला पॉइंट फोर अगर आप ध्यान से देखो, जिसमें फार्मर्स को इनपुट खरीदने या इंडस्ट्रीज को आउटपुट बेचने की फिक्स्ड क्वांटिटी पर सरकार ने कहा डुअल प्राइसिंग चलेगी कि भाई थोड़ी सी क्वांटिटी तो हमारे दामों पर और उसके बाद जो भी है आप अपने मार्केट प्राइस पर बेच लोगे। तो ये डुअल प्राइसिंग का फोर्थ जो है ये एक तरह से रिफॉर्म्स में एग्रीकल्चर सेक्टर जो है उसके अंदर आया था। तो टेक्निकली जो थर्ड पॉइंट में आपने रिफॉर्म्स लिख रखे हैं, उन रिफॉर्म्स में जो फर्स्ट फेज में एग्रीकल्चर सेक्टर में रिफॉर्म आया, वो रिफॉर्म का अगर मान लो आप एग्जाम्पल लिखना चाहो तो उसके अंदर डुअल प्राइसिंग लिख सकते हो, या जो इन्वेस्टमेंट या फॉरेन ट्रेड सेक्टर में रिफॉर्म आया उसका एग्जाम्पल अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए सोचना हो तो आप एसईजेड वाला पॉइंट सोच सकते हो। तो ये बेसिकली चाइना की इकोनॉमी कुछ कुछ इस तरह चली। बाकी फिर हम आगे देखेंगे कि चाइना आगे कैसे वहां से ग्रो कर गया। तो पहले ये बताओ चाइना की पूरी कहानी clear, topic number two full China का खत्म।